सीख लीजिए फिर से, सारी चीजों को फिर से हम लोग करते हैं शुरू से, ठीक है। Syllogism इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि परीक्षा में इससे दो से तीन सवाल पूछा जाता है। ये एक बार समझने के बाद जिस मेथड से हम लोग सीख रहे हैं उस मेथड से गलत होने की संभावना समाप्त हो जाती है। नंबर दो बात। नंबर तीन बात, Syllogism में हमेशा काल्पनिक कथन स्टेटमेंट दिया जाता है, हिपोथेटिकल स्टेटमेंट, और उसके उस पे आधारित कुछ कंक्लूजन दिया जाता है। उसी कंक्लूजन को सही है या गलत वो हमें चेक करना रहता है। स्टेटमेंट हमेशा चार टाइप का ही होगा, ऑल, नो, सम और सम नॉट। ऑल टाइप से जो स्टेटमेंट होगा उसे हम लोग ए से, नो टाइप के स्टेटमेंट को ई से, सम टाइप के स्टेटमेंट को आई से और सम नॉट टाइप के स्टेटमेंट को ओ से डिनोट करते हैं, ठीक है। हर एक स्टेटमेंट में एक सब्जेक्ट और एक प्रेडिकेट होता है। जैसे कि ऑल ए आर बी, यदि ये स्टेटमेंट है तो इसमें ए सब्जेक्ट है, बी प्रेडिकेट है, ठीक है। अब हम लोग इस सब का चेक करते थे कि यदि स्टेटमेंट ए सही है, मतलब ऑल ए आर बी सही है, तो उससे हम क्या निष्कर्ष निकाल सकते हैं। तो हम लोग कन्वर्टेबिलिटी सीखते थे, ठीक है, सीखे थे। तो ए टाइप स्टेटमेंट कन्वर्ट होकर होता था आई टाइप का स्टेटमेंट, ई टाइप का स्टेटमेंट कन्वर्ट होकर ई टाइप में जाता था, ठीक है। और आज हमने ये भी सीख लिया कि जब ई टाइप का स्टेटमेंट कन्वर्ट होकर ई टाइप में जा रहा है और ई बड़ा है और ओ छोटा है, तो जब ई टाइप का कंक्लूजन ट्रू हो रहा है तो ओ टाइप का कंक्लूजन भी ट्रू होगा। ये भी हमने आज सीख लिया है। आई टाइप का स्टेटमेंट कन्वर्ट होकर आई टाइप में रह रहा था, जबकि ओ टाइप का स्टेटमेंट कन्वर्ट नहीं हो रहा था। इसके बाद हमने सीखा था कि हम लोग कंक्लूजन निकालने के लिए दो दो स्टेटमेंट का जोड़ा बनाएंगे। जोड़ा में सबसे पहले चेक करना था कि पहले स्टेटमेंट का प्रेडिकेट दूसरे स्टेटमेंट का सब्जेक्ट है या नहीं। यदि ऐसा हो जाता था तो इस कॉमन को हम लोग काट के हटा देते थे और जो बाकी बचता था उस पे हम लोग अपना आंसर निकालते थे। जैसे पहला है ऑल ए आर बी और दूसरा है ऑल बी आर सी, तो बी बी कॉमन को काट देते थे और निष्कर्ष आ जाता था ऑल ए आर सी। जो निष्कर्ष आता था जोड़ा बनाने पे वो छह प्रकार का ही निष्कर्ष आ सकता था, ए प्लस ए से, ए प्लस ई से, ई प्लस ए से, ई प्लस आई से, ठीक है, इसके बाद आई प्लस ए से और आई प्लस ई से। ये छह टाइप से ही हम लोग निष्कर्ष निकाल सकते थे। जोड़ा बनाने में हम लोगों को ध्यान में रखना था कि ए प्लस आई और आई प्लस ए दोनों अलग अलग चीज है, ठीक है, दोनों को एक नहीं कर सकते हैं। इतनी बातें आप लोगों को क्लियर हो गई होगी। अब जहां तक कंक्लूजन में हम लोग जब ई वाले स्टेटमेंट से शुरू करते थे ना, ई प्लस ए या ई प्लस आई, तो उससे हमारा निष्कर्ष आता था O star type. O star में जिन लोगों को कंफ्यूजन हो रहा है उनके लिए एक बार यहाँ पे लिखते हैं, एक ई टाइप का स्टेटमेंट लिख लेते हैं, नो ए आर बी। दूसरा ए टाइप का लिखिए, ऑल बी आर सी। अब देखिए ये पहले का जो है प्रेडिकेट दूसरे का सब्जेक्ट हो गया, ठीक है। ये ई टाइप का स्टेटमेंट है, ये ए टाइप का स्टेटमेंट है, तो इससे कंक्लूजन आएगा O star type. O star क्या होता है, उसके लिए पहले हम लोग ओ निकालना सीख लेते हैं। तो ये कॉमन को काट देना है, हट गया। तो ओ टाइप पे हम लोग क्या लिखेंगे, some A are not C, ठीक है। ये ओ हुआ, पर हमारा कंक्लूजन ओ टाइप का नहीं आना है, ठीक है, तो ये सही नहीं है। हमारा कंक्लूजन आना है फाइनली ओ स्टार टाइप। तो ओ स्टार में क्या हो जाएगा, some C are not A, ठीक है, some C are not A. आपको समझ में आया अब ये? तो हम लोग ओ स्टार को सही मानेंगे। जब ये दोनों स्टेटमेंट दिया रहेगा ना, तो हमारे लिए सिर्फ ये स्टेटमेंट सही है, ये स्टेटमेंट गलत है हमारे लिए। ये हम एक स्टेप लिख रहे हैं ताकि हम लोग कहीं पे मिस्टेक ना कर सके, सारा चीज लिख लिख के करे तो, ठीक है। जब इतनी बातें हो जाती थी, फिर हम लोग एक चीज सीखे थे लास्ट में, कॉम्प्लीमेंट्री पेयर, ठीक है। कॉम्प्लीमेंट्री पेयर सीखने में क्या किया गया था, सबसे पहले हम लोगों को कंक्लूजन चेक करना होता था। यदि कोई कंक्लूजन ऑलरेडी ट्रू हो चुका है, जितना प्रोसेस हम लोग सीखे हैं उससे कोई कंक्लूजन यदि ऑलरेडी ट्रू हो चुका है तो फिर हम लोग उसको कॉम्प्लीमेंट्री पेयर में चेक नहीं करेंगे। पर यदि ट्रू नहीं हुआ है कोई भी कंक्लूजन, तब उसके लिए हम लोग कॉम्प्लीमेंट्री पेयर चेक करेंगे। और उसका जो जोड़ा बनता था वो जोड़ा ई आई आई ओ या ओ ए का बनता था। जरूरी नहीं है कौन ऊपर कौन नीचे, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। ई आई के जगह आई ई भी लिखा रहेगा तो कोई दिक्कत नहीं था। कॉम्प्लीमेंट्री पेयर में एक चीज और देखना होता था कि पहला दोनों का सब्जेक्ट, दोनों स्टेटमेंट का सब्जेक्ट और दोनों स्टेटमेंट का प्रेडिकेट जो है वो सेम है या नहीं।